MS Dhoni, इनकी क्याप्टेंसी के किस्से पूरी दुनिया में मश्चूर है ऐसा ही एक और किस्सा, Dhoni ने अब अपने फैंस के साथ शेयर किया है Dhoni ने ये भी बताया कि अगर उने पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर और क्याप्टन इन्जमामुल हक के साथ दौरना होता तो वो क्या करते दरसल Dhoni विकेट्स के बीच अपनी रनिंग के लिए बहुत फेमस थे जबकि इन्जी भाई के लिए ठीक उल्टा था Dhoni ने एक इवंट में कहा कि अगर हर किसी को एक टीम प्लेयर होना चाहिए और अपने टीम मेट्स की ताकत और कमजोरियां समझनी चाहिए इस इवंट में बादचीत करते हुए दोनी ने कहा कि वो इन्जमामुल हक के साथ दौरते तो धीमे हो जाते धोनी ने इस सवाल पर हस्ते हुए कहा अगर मैं इंजी भाई के साथ दौरता तो मैं अपनी स्पीड कम कर लेता अगर मैं अपनी स्पीड कम नहीं करता तो 100% रन आउट होता धोनी ने इसी बाचीत में आगे बताया कि एक बार उनकी एक टीम मीटिंग माइनस एक मिनिट में खत्म हो गई कैसे ये धोनी खुद बताएंगे जी हाँ यानि एक मिनिट से भी कम में मीटिंग डन एंडस्टेड हो गई ये वाकिया दरसल चैनली सूपर किंग्स के एक मैच के दौरान हुआ धोनी अपनी टीम मीटिंग आमत और अपर छोटी ही रखना पसंद करते थे ये बात जग जाहिर है जारकंट से आने वाले धोनी ने कई बार बताया है कि मैच के दिन वो ज्यादा सोना पसंद करते थे ताकि ओन फील्ड एक्शन के लिए फ्रेश रहें इसी बातचीत में धोनी ने उस मीटिंग के बारे में भी बताया हमारी सबसे छोटी टीम मीटिंग CSK में हुई वो माइनस एक मिनट की थी आप ये डिबेट कर सकते हैं कि माइनस एक मिनट की मीटिंग कैसे हो सकती है दरसल मीटिंग शाम के साड़े पांच बजे होनी थी सारे प्लेयर्ज, सपोर्ट स्टाफ, सब लोग 5-28 पर ही इकट्थे हो गये फिर एक मिनट में हमने मीटिंग कर लिए 5-29 पर मीटिंग खत्म हो गए साड़े पांच बजे हम निकल गए तो ये मीटिंग माइनस एक मिनिट की ही रही धोनी आईपिल 2023 में भी CSQ करने वाले हैं धोनी ने अंतराश्टे क्रेट से अगस 2020 में सन्यास ले लिया था उसके बाद से वो सिर्फ आईपिल खेल रहे हैं नमस्कार मैं नाम है पुनीत कैमेरे के पीछ हैं जीर और ये खबर आप ललन टॉप स्पोर्ट्स पर देख रहे हैं यहां हम आपको क्रिकेट और बाकी सारे स्पोर्ट्स से जुड़ी सारी बड़ी खबरें लगातार पहुचाते रहते हैं इसके साथ साथ हम आपको किस्से, कहानिया और इंटर्व्यूज भी लेकर आते रहते हैं आप हमसे सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हैं हमें फेस्बुक, क्विटर और इंस्टिग्राम पर फॉलो कर लिजे वहाँ हम लगातार आपके लिए लेटेस अबडेट्स देते रहते हैं फिलहाल यूट्यूब पर हमारे इस चैनल को सब्स्राइब कर लिजे और देखते रहें लेले टॉप स्पोर्ट्स शुक्रिया